नमस्ते और हालो एवरीवन नो रूल किचिन में आप सभी का स्वागत है आज हम यहापे बनाएंगे बहुती इजी और जटपट बनने वाला मैंगो संदेश तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है और प्लीज मेरा चानल सब्स्राइब करना मत भूलेगा मैंगो संदेश के लिए हमें चाहिए आधा लीटर फुल क्रीम वाला दूद, चार छिले हुए बड़े आम, थ्री टी स्पून पिसी हुई चीनी, चुटकी भर इलाइची पाउडर, वन टी स्पून नीम्बू का रस सबसे पहले अब हम दूद को फाड़ेंगे, इसके लिए एक टैन में दूद को खुलाएंगे दूद खुलने के बाद हम इसमें नीम्बू डालेंगे, दूद देखे अपने आप ही फटने लग गया है जब छेना और पानी अलग अलग दिखने लग जाएगा, तब हम इसको एक चलनी में चान लेंगे ध्यान रख्येगा इस पानी को आप फेकेगा नहीं, इसको आप आटा सानने में काम ले सकते हैं जब तक छेना धंडा हो रहा है, हम आम के पतले पतले स्लाइस काटेंगे इस तरीके से जितना पतला आप स्लाइस काटेंगे उतना ही अच्छे से रोल होगा यह साइद्स बहुत पतले हैं तो इनको छोड़ दीजेगा छेना थंडा हो गया है, अब हम इसको मैश करेंगे जितने अच्छे से आप छेने को मैश करेंगे उतना ही चिकना और अच्छा होगा आप इस तरीके से हथेली की मदद से भी मैश कर सकते हैं देखे कितने अच्छे से चिकना हो गया है, अब हम इसमें इलाइची पाउडर और पिसी हुई चीनी मिक्स करेंगे अब हम छेने का एक लेयर लगाएंगे इस तरह से मैंगो स्लाइस पे अब बहुत हलके हाथ से इसको डूल करेंगे ये देखे, संदेश तयार है, इसी तरीके से हम सभी मैंगो स्लाइस पे छेने का लेयर लगाएंगे और रोल करेंगे और इसको आप किसी भी ड्राइफ रूट से डेकुरेट कर सकते हैं मैंगो संदेश इस रेडी इस रेसिपी को आप लोग घर पे जरूर ट्राइ करियेगा अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना मत भूलियेगा